हरे कृष्णा! हमारे शास्त्रों और पुराणों में वर्णन आता है कि मार्गशीशुमास में परम भगवान श्री कृष्ण की भकति और पूजा करनी चाहिए। कई स्थानों पर इस मार्गशीशुमास के गुरुवार के दिन महालक्षी का व्रत्भी किया जाता है। देवी लक्ष्मी हर प्रकार के सुख, सम्रिध्धी और एश्वर्य को प्रदान करने वाली देवी हैं। वे भगवान श्री विष्णो की नित्य संगीनी हैं। तो आईए, आज मार्क श्री श्मास के गुरुवार के दिन हम देवी लक्ष्मी की एक पौरानिक कथा का श्रवन करते हैं। एक समय भगवान श्री विष्णो ने एक लीला की और उन्होंने अपनी पतनी लक्ष्मी देवी को खोड़ी बनने का श्राप दे दिया। एक कार्य के पीछे कोई न कोई रहस्य छिपा हुआ होता है, जो समय के साथ ही उजागर होता है। अब इस राप मिलने के बाद लक्ष्मी देवी को बुरा तो बहुत लगा, लेकिन वे जानती थी कि उन्हें भगवान की इस लीला का हिस्सा बनना है और इसी प्रकार उनकी सेवा करनी है। तो इसलिए देवी लक्ष्मी भगवान को प्रणाम करके उनकी आज्या लेकर मर्त्य लोग प्रिथ्वी पर आ गई। जिस स्थान पर सूर्यदेव की पत्नी ने पूर्व समय में अत्यंत कठिन तपस्या की थी, उसी स्थान पर भगवती लक्ष्मी भी अश्व बन कर रहने लगी। वही सुपरनाक्ष नामक स्थान के उत्तर तट पर यमुना और तमसा नदी का संगम बना हुआ था। संपूर्ण मनोरतों को पूर्ण करने वाले उस स्थान को सुन्दरवन सुशोभित कर रहे थे। और वहीं पर रहकर देवी लक्ष्मी जो क सबकी कामनाएं पोन करती हैं और जिनका मस्तक चंद्रमा से सुशोभित रहता है। उन्होंने भगवान शिव की आराधना करने का निर्णाई लिया। जिनका कंठ नीला है और तीन नेत्र हैं जो व्याग्र का चर्म पहनते हैं। भगवती गवरी जिनकी अर्धांगिनी ब के हजार वर्ष तक उनकी ये तपस्या चलती रही और फिर एक समय भगवान शंकर उन पर प्रसन्न हुए और बैल पर आरूड होकर उनके समक्ष उपस्थे थुए। उन्होंने घोडी के स्वरूप में विराजमान देवी लक्ष्मी से कहा। हे कल्याणी आप क्यों तपस् जगत के नियंता है। ऐसे मुक्ति प्रदान करने वाले जगत के प्रभू भगवान वासुदेव को छोड़कर आप मेरी आरादना क्यों कर रही है। पती की सेवा करना ही स्त्रियों के लिए सनातन धर्म माना गया है। हे कल्याण की अभिलाशा रखने वाले स्त्री आपको सदैव उनहीं की सेवा में ततपर रहना चाहिए। और फिर नारायन तो सबके लिए निरंतर परम पूझनिया है। फिर आप मेरी उपासना क्यों कर रही है। भगवान श्रेव की ये बातें सुनकर देवी लक्षमी ने कहा। हे आशुतोष, हे दया सिंधो, मेरे पती न होगा, तभी मैं इस श्राप से मुक्त होकर पुनह वैकुंठ में जा पाऊंगी। इसलिए हे भगवन, मेरे पती देव के इस प्रकार कहने पर मैं तपस्या करने के विचार से इस तपोवन में आ गई हूँ। संपून मनोरतों को पून करने वाले आप परम प्रभु को म मैंने अपना आराध्य बना लिया था। इस समय मैं अपने पती के सानित्य से वंचित हूँ। मुझे धर्म पतनी को छोड़ कर वे वैकुंठ में विराज रहे हैं। तो फिर उनके अभाव में मैं पुत्रवती कैसे हो सकती हूँ। हे देवेश यदि आप प्रसन हैं तो कृपया मुझे वर देने की कृपा करें। हे गिरिजा को प्रेम प्रदान करने वाले प्रभु मैं जब अपने पती के पास थी उस समय से ही मुझे एक रहस से ग्याद है। और वो ये है कि जो आप हैं वही वे हैं और जो वे हैं वही आप हैं इसमें कोई संदे नहीं हैं आप दोनों महानुभाव एक ही हैं यही समझ कर मैंने आपका चिंतन किया है। ये सुनकर भगवान शिव ने कहा हे देवी मैं और श्री हरी बिलकुल एक हैं इस रहस्य के बारे में तुम्हें कैसे पता चला देवता मुनी ज्यानी और बेद के पारगामी पुरुष भी तरक वितरक में पड़े रहकर इस एकत्व के रहस्य को नहीं समझ पाए हैं। मेरे कई भक्त भगवान विश्णू की और उनके भक्त मेरी निंदा करने में सदय उतत पर रहते हैं। विशेशकर कल्यूग में इस बात की बड़ी विशेश लिकिन हे भद्रे हम दोनों में वास्तव में सम्यक प्रकार से एकता है। ये रहस्य तुम कैसे जान पाई। भगवान श्रिव की जिग्यासा को सुनकर देवी लक्षमी ने कहा। हे प्रभु ये उस समय की बात है जब भगवान विश्णू एकांत में पदमासन में स्थित होकर ध्यान कर रहे थे। जब वे इस प्रकार तपस्या कर रहे थे तो उन्हें इस प्रकार देख कर मुझे अध्यन ताश्चर्य हुआ। कुछ समय बाद उनकी समाधी तूट गई। उनके मुख पर प्रसनता की किरने छलक रही थी। और तब मैंने समय को अनुकूल जान क कर उनसे पूछा। हे प्रभू आप देवताओं के अध्यक्ष और जगत के स्वामी हैं। जिस समय देवता, दानव, ब्रम्ह, प्रभूती सबने मिलकर समुद्र का मन्थन किया था। और जब मैं उससे निकली थी तब मेरे मन में विचार आया कि किसको पति चुनू। अता मैंने सभी और द्रिष्टी दोडाई। और उस समय आप ही संपूण देवताओं में श्रेष्ट हैं। इस निर्णे पर पहुँचकर मैंने आपको ही अपना पति देव चुना। फिर आप किसका ध्यान कर रहे हैं। जब मैंने अपने पती भगवान श्री हरी को इस प्रका पूछा तो मेरे पती देव भगवान विश्णु ने कहा। हे प्रिये मैं रदय में जिनका ध्यान कर रहा हूं। वो और कोई नहीं। अपितु पार्वती पती भगवान शंकर है। तुरंत प्रसन हो जाना उनका स्वभाविक गुण है। उनके पराक्रम की कोई सीमा नही कभी तो ऐसा होता है कि तृपुरा सुर का वद करने वाले वे देवेश मेरा ध्यान करते हैं और कभी मैं उनका ध्यान करता हूं। उनका प्रिये प्राण मैं हूं और मेरे प्रिये प्राण वो है। हम दोनों का चित परस पर एक दूसरे में गुन्था हुआ है। अतह हम द स्वामी ने मुझे ये सारा वृतांत और रहस्य कह सुनाया था। इसलिए हे पारवती पति शंभो, मैं आपको श्री हरी के अभिन्न प्रेमी जान करी, आपका ध्यान कर रही हूं। आप मुझ पर ऐसी कृपा करें कि किसी प्रकार मेरे पति देव का मिलन मुझे सुलब हो जाए। इस प्रकार लक्षमी जी का कथन सुनकर भगवान शंकर ने मधूर वचनों से उन्हें आश्वासन देते हुए कहा। हे देवी, धैर्य रखो, मैं आपकी तपस्या से अत्यंत संतुष्ठ हूँ। आपके पतिदेव आपसे अवश्य मिलेंगे और उसमें कोई संदेह नहीं है। वे जगदीश्वर मुझसे प्रेरित होकर आपकी कामना पूर्ण करने के लिए अश्वका रूप धारन करके यहीं पर पधारेंगे। आप उनके जैसे पुत्र की जननी अवश्य बनेंगी। आपके पुत्र के सामने सभी लोग मस्तक जुकाएंगे और वो भू मंडल का राजा होकर रहेगा। हे महाभागे पुत्र प्रसव करने के पश्यार आप तुरंत अपने पतिदेव के साथ वैकुंठ चली जाएंगी। और पुनह आपको उनकी प्राण प्रिया रूप में रहने का सवभाग्य सुलब हो जाएगा। आप दोनों का वो पुत्र एक वीर नाम से प्रसिद्ध होगा और उसी से भू मंडल पर है है संग्यक शत्रियों की वन्शावली आरंब हो जाएगी। इस व्रकार देवी लक्ष्मी को वर्दान देकर गवरी पती भगवान शंकर पारवती सहित अंतर ध्यान हो गए। प्रसिद्ध के लिए वैकुंठ में भेज दिया। भगवान श्रिव ने कहा है चित्ररूप तुम्हें इसी क्षण श्री हरी के पास जाकर उनसे मेरी बाते कहो। तुम्हें ऐसा प्रयास करना चाहिए जिसे वे अपनी पतनी श्री लक्ष्मी देवी का शोक दूर करने में प्रयतन शील हो जाए। भगवान शंकर की आग्या पाते ही चित्ररूप तुरंत वैकुंठ के लिए निकल पड़े। वहां पहुँचने पर चित्ररूप को भगवान विश्नु का भवन दिखाए दिया। वहां जय और विजय नामक दो द्वारपाल हाथों में छड़ी लेकर विराजमान थे। चित्ररूप ने उन्हें प्रणाम किया और उनसे कहा हे द्वारपालों आप लोग शीग रही परम प्रभू श्री हरी को समाचार दीजिए कि भगवान शंकर का भेजा हुआ दूत द द्वार पर उनसे मिलने के लिए खड़ा है। चित्ररूप की बात सुनकर परम बुद्धिमान द्वारपाल जय अंधर चले गए। श्री हरी को प्रणाम करके उनके सामने उपस्तित हुए और उनसे कहने लगे। उसे छिपा नहीं रहा। जय की बात सुनकर उन्होंने कहा। उचित है उसे यहां ले आओ। भगवान शंकर के सेवक चित्ररूप बड़े ही विलक्षन पुरुष थे। श्री हरी की आग्या पाकर जय तुरंत बाहर गये। और चित्ररूप से कहे। आईए अंदर पधार चित्ररूप का जैसा नाम था वैसे ही आकरती थी। जय के साथ भीतर जाने पर उन्होंने भगवान विष्णु को साश्टांग प्रणाम किया। हाथ जोड़कर उनके सामने उपस्थित हो गए। और उन्हें देखकर भगवान विष्णु ने हसते हुए चित्ररूप से क हे अनग देवादी देव भगवान शंकर अपने परिवार के साथ कुशल से तो है ना उन्होंने आपको यहां किस उद्देश से भेजा है क्या स्वयम उनका कोई कार्य है या फिर देवताओं का कोई कार्य सामने उपस्थित हो गया है। ये सुनकर चित्ररूप ने कहा हे गरुर्द्वज इस जगत की कौन सी बात आप से छिपी हुई है। आप तो तीनों कालों की बाते जानते हैं। फिर भी इस समय जो समस्या उपस्थित है वो आप से कहता हूँ। हे प्रभु भगवान शंकर ने आपको उसे जनाने के लिए मुझे यहां भेजा है। हे प्र संपूर्ण कामनाओं को सिद्ध करने वाली वे देवी मादा अश्व का रूपधारन करके इस समय वहां पधारी है। देवता, मानव, यक्ष और किन्नर प्राया उनका ध्यान करते हैं। जगत में कोई भी मनुष्य उनकी कृपा के बिना सुखी नहीं हो सकता। हे पुंड पतनी यस्त्री की रक्षा सदैव करता है। फिर आपने जगत पर प्रभुत्व रखने वाली स्वयम लक्षमी देवी का परित्याग क्यों कर दिया। हे जगत गुरु जिसकी भार्या जगत में दुख से समय व्यतीत करती हैं, संसार में उसके जीवन को धिकार है। दिन रात प्रसन हो रहे होंगे। हे देवेश, देवी लक्षमी में सभी शुब लक्षन विद्यमान हैं, इसलिए उचित तो यही है कि वे आपके पास रहें और उनके साथ आपका अनंद पूर्वक समय व्यतीत हों। हे प्रभु, आप महा भागा देवी लक्षमी के पास पधारें, पुत्र उत्पन हो जाने के बाद उन देवी को लेकर वैकुंठ में आ जाएं। इस प्रकार चित्ररूप की बात सुनकर भगवान विष्णु ने कहा, ठीक है, ऐसा ही होगा। उन्होंने चित्ररूप को शंकर भगवान के पास जाने की आग्या दी। दूद के चले जाने पर भगवान विष्णु ने सुन्दर अश्व का रूप धारन किया और वैकुंठ से चल पड़े। लक्ष्मी देवी ने भी अश्विनी का रूप बना कर जहां तपस्या कर रही थी, उस थान पर वे पहुँच गए। वहां जाकर देखा तो लक्ष्मी देवी वहां अश्वी रूप में विराजवान थी। देवी लक्ष्मी की दृष्टी भगवान विष्णु पर पड़ी। वे तुरंद पहचान गई कि यही मेरे पतिदेव साक्षात विष्णु हैं जो मुझ पर कृपा करने के लिए अश्व का रूप धारन करके आये हैं। उन पुत्र को जन्म दिया। भगवान विष्णु ने देवी लक्ष्मी से कहा, हे देवी अब आप अश्वी का शरीर त्याग कर पूर्ववत अपना दिव्य दे धारन कर लें। और हम दोनों अपने वास्तविक दिव्य शरीर के साथ वैकुंठ में पुनह लोट चलेंगे। आपके द्वारा उत्पन हुआ ये पुत्र यहीं पर रहेगा। उसके बाद भगवती लक्ष्मी और भगवान नारायन ने अपने अपने दिव्य शरीर धारन करके एक उत्तम विमान पर विराजमान हुए। देवताओं ने यशोगान करना आरंभ किया। उस समय भगवती ने उन प्रान पती श्री हरी से कहा, हे नाध, कृपया इस बालक को भी हमारे साथ ले चलिये, मैं इसका त्याग नहीं करना चाती, आपके समान प्रतिभा युक्त ये मेरा पुत्र, प्रानों से भी अधिक प्रीय है, क्या हम इसे अपने साथ लेकर नहीं जा सकते? तब इस पुत्र त्याग में जो एक प्रधान कारण है उसे अब मैं तुम्हें बताता हूं। पुत्र की अभिलाशा रखने वाले उन्ही नरेश को हम ये बालक सौप देंगे। अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजेगा और इस पवित्र मास में इस कथा को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए। अपने मित्रों परिवार जनों को भी ये बताईए कि इस पवित्र मार्ग शीष मास में देवी लक्षमी के इस सुन्दर वृतांत का वर्णन सुने। इससे वे भी हर प्रकार के पुन्य के भागी बन पाएंगे। ऐसी कथाओं को सुनते रहने के लिए आपके अपने चैनल को याद से सब्सक्राइब करके रख लीजे। नोटिफिकेशन ओन रखे और हम आप से मिलेंगे ऐसे ही एक पौरानिक कथा के साथ। हरे कृष्णा।